नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो है दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है, जिसमें एक व्यक्ति की जान गई है और चार लोग घायल हुए हैं। तो कहां पर ये सड़क हादसा हुआ है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि नालागढ़ के दभोटा रोड पर भीषण सड़क हादसा, एक की मौत, चार घायल। तो तस्वीर आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश के जो है नालागढ़ सोलन से न्यूज़ है कि नालागढ़ के दभोटा रोड पर नरसा नसराली सत्संग घर के पास हुआ भीषण सड़क हादसा। हादसे में जो है एक व्यक्ति की मौत हो गई मौके पर ही, जबकि चार लोग गंभीर घायल हो गए हैं। घायलों को नालागढ़ व रोपड़ हॉस्पिटल उपचार के लिए भेज दिया गया है। पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक मंगलवार दोपहर को नालागढ़ भरतगढ़ रोड पर जो है चार वाहन आपस में टकरा गए, जिस कारण यह हादसा हुआ। ग्रामीणों की मदद से घायलों को नालागढ़ व भरतगढ़ हॉस्पिटल को भेज दिया है, जबकि मृतक मनप्रीत निवासी पटियाला बनूड़ का रहने वाला बताया जा रहा है, जिसे पोस्टमार्टम के लिए नालागढ़ अस्पताल भेज दिया गया है। यह हादसा तब पेश आया जब एक ट्रेन ने पिकअप गाड़ी को जो है पीछे से टक्कर मार दी। इस टक्कर में चार वाहन क्षतिग्रस्त हुए हैं हो गए हैं। इस दुर्घटना में दो बड़े ट्रक, एक पिकअप गाड़ी और एक बाइक क्षतिग्रस्त हुई है। फिलहाल पुलिस मौके पर पहुंचकर घटनास्थल का जायजा ले रही है और पुलिस ने मामला दर्ज कर जो है जांच शुरू कर दी है। डीएसपी नालागढ़ अमित यादव ने बताया कि दभोटा के नज़दीक एक सड़क हादसा हुआ है, जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई है, अन्य चार लोग घायल हैं जिनका उपचार चल रहा है। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर कार्रवाई जो है शुरू कर दी है और जाम को खुलवाया जा रहा है। तो दोस्तों, इस प्रकार आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट सोलन में ये सड़क हादसा हुआ है। तस्वीरें आप देख सकते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।